नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे GK and GS previous year के कुछ क्वेश्चंस। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, भारत में किसकी स्वीकृति के बिना कोई भी सरकारी खर्चा नहीं किया जा सकता? तो उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो कि है संसद। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा देश तांबे का मुख्य निर्यातक है? उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो कि है जाम्बिया। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान सभा ने भारत में संविधान को कब स्वीकृत किया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक देव नृत्य है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि है कुचिपुड़ी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? तो उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि है माउंट आबू में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आनंद भवन स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि है इलाहाबाद में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एमएस वर्ड में स्पेलिंग को सही करने वाले सॉफ्टवेयर को क्या कहते हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि है स्पेल चेक। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 80% से अधिक सेल में पाया जाने वाला पदार्थ क्या है? दोस्तों का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि है जल। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ज्वार भाटा के उत्पत्ति के संबंध में प्रगामी तरंग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो कि है विलियम वेवेल ने। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर लगभग कितने दिनों में लगाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो कि है लगभग 27.3 दिन में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो कि है कैवल्य। अगला क्वेश्चन है, अधिकांश प्रोडक्ट्स पर प्रिंटिंग लाइनों के पैटर्न को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि है बारकोड। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मशीन इंडिपेंडेंट प्रोग्राम है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो कि हाई लेवल लैंग्वेज। अगला क्वेश्चन है, महेंद्र का संधि विच्छेद है। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, जो कि महा प्लस इंद्र। अगला क्वेश्चन है, भारत में इंटरनेट उपभोक्ताओं की सर्वाधिक संख्या किस राज्य में है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि है महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकृत प्रदेश को विकास का प्रदेश कहा जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि मानसूनी प्रदेश को। अगला क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय को किसका अधीक्षण करने का अधिकार है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि अधीनस्थ न्यायालयों का। अगला क्वेश्चन है, मालती माधव किसकी रचना है? उसके सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, जो कि भवभूति की।
अगला क्वेश्चन है, स्वस्थ मनुष्य में प्रति मिनट हृदय स्पंदन होता है तो उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो कि है बहत्तर बार। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मानव का जैविक नाम है तो उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो कि होमोसेपियंस। अगला क्वेश्चन है, भारत में अलंकेश्वर किसके उत्पादन के लिए जाना जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो कि है पेट्रोलियम। अगला क्वेश्चन है, भारत की सर्वाधिक महत्वपूर्ण मिट्टी कौन सी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो कि है जलोढ़ मिट्टी। अगला क्वेश्चन है, आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो कि है सिंगापुर में। अगला क्वेश्चन है, सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का प्रतिशत कितना है? तो उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि है सेवेंटी वन परसेंट। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रुपए के नोट पर कितनी भाषाओं में नोट के मूल्य का उल्लेख होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो कि पंद्रह भाषाओं में। अगला क्वेश्चन है, उद्योगों पर निम्नलिखित औद्योगिक नीतियों में से किस नीति प्रस्ताव में अधिक जोर दिया गया था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो कि है 1977 औद्योगिक नीति में। अगला क्वेश्चन है, केंद्र और राज्य के बीच धन के बंटवारे के संबंध में कौन राय देता है? उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो कि है वित्त आयोग। अगला क्वेश्चन है, जिला कलेक्टर किस अधिकारी के अधीनस्थ कार्य करते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो कि है संभाग युक्त। अगला क्वेश्चन है, ग्रैंड कैनियन नेशनल पार्क किस देश में स्थित है? तो उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो कि the United State of America में। अगला क्वेश्चन है, पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बदल जाते हैं? उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो कि अमीनो अम्ल में। अगला क्वेश्चन है, बेसबॉल में प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो कि है नौ खिलाड़ी। अगला क्वेश्चन है, इनमें से वसा कौन विलेय नहीं होता है? तो उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो कि है विटामिन बी। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या का सर्वाधिक भार कहाँ पाया जाता है? तो उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो कि है एशिया महाद्वीप में। अगला क्वेश्चन है, उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि है भाबर। अगला क्वेश्चन है, दो या दो से अधिक तत्वों में मात्रा के विचार से एक निश्चित अनुपात में संयोग करने से बना पदार्थ कहलाता है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि है यौगिक। अगला क्वेश्चन है, शाहजहांबाद कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो कि है दिल्ली में। दोस्तों आज का अगला और आखिरी क्वेश्चन है, घर का संबंध है रसोई से, इसी प्रकार पौधे का संबंध है। तो उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि है जड़। दोस्तों जिस प्रकार हमारे घर में रसोई भोजन प्रदान करने का काम करती है, उसी प्रकार हमारे पौधे में जो जड़ें होती हैं वो भोजन प्रदान करने का काम करती हैं। दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।